बहुत रही, लेकिन अच्छा हुआ कि वर्षा ऋतु समय पर अपने नक्शे कदम पर आगे बढ़ रहा है। देश के कई भागों में झमाझम बारिश से मौसम सुहाना हो गया है। बारिश के बाद ठंडी हवाओं में पिछले दिनों की गर्मी से राहत का अनुभव हो रहा है। और हम सबने देखा है कि जीवन में कितनी आपाधापी हो, कितना ही तनाव हो, व्यक्तिगत जीवन हो, सार्वजनिक जीवन हो, बारिश का आगमन ही हमारी मनस्थिति को बदल देता है। आज भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा देश के कई भागों में बहुत ही श्रद्धा और उल्लासपूर्वक देशवासी मनाते हैं। अब तो विश्व के भी कुछ भागों में भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा का उत्सव संपन्न होता है और भगवान जगन्नाथ जी के साथ देश का गरीब जुड़ा हुआ है। जिन लोगों ने डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर का अध्ययन किया होगा, उन्होंने देखा होगा कि भगवान जगन्नाथ जी का मंदिर और उसकी परंपराओं की वो बड़ी तारीफ करते थे, क्योंकि उसमें सामाजिक न्याय, सामाजिक समरसता अंतर्निहित थे। भगवान जगन्नाथ गरीबों का देवता है और बहुत कम लोगों को पता होगा, अंग्रेजी भाषा में एक शब्द है जगरनॉट, और उसका मतलब होता है ऐसा भव्य रथ जिसे कोई रोक नहीं सकता। और इस जगरनॉट का डिक्शनरी मीनिंग में भी ये पाया जाता है कि जगन्नाथ के रथ के साथ में से ही ये शब्द का उद्भव हुआ है। और इसलिए हम समझ सकते हैं कि दुनिया ने भी जगन्नाथ इस यात्रा को अपने अपने तरीके से किस प्रकार से महात्म्य स्वीकार किया है। भगवान जगन्नाथ की यात्रा के अवसर पर मैं सभी देशवासियों को शुभकामनाएं देता हूं और भगवान जगन्नाथ जी के श्री चरणों में प्रणाम भी करता हूं। भारत की विविधता ये इसकी विशेषता भी है, भारत की विविधता ये भारत की शक्ति भी है। रमजान का पवित्र महीना सब दूर इबादत में पवित्र भाव के साथ मनाया। अब ईद का त्योहार है। ईद उल फितर के इस अवसर पर मेरी तरफ से सबको ईद की बहुत बहुत शुभकामनाएं। रमजान महीना पुण्यदान का महीना है, खुशियों को बांटने का महीना है और जितनी खुशियां बांटते हैं उतनी खुशियां बढ़ती हैं। आए हम सब मिलकर के इन पवित्र उत्सवों से प्रेरणा लेकर के खुशियों के खजाने को बांटते चले, देश को आगे बढ़ाते चले। रमजान कि इस पवित्र महीने में उत्तर प्रदेश के बिजनौर के मुबारकपुर गांव की एक बड़ी प्रेरक घटना मेरे सामने आई। करीब साढ़े तीन हजार हमारे मुसलमान भाई बहनों का परिवार वहां उस छोटे से गांव में बसते हैं। एक प्रकार से ज्यादा आबादी हमारे मुस्लिम परिवार के भाइयों बहनों की है। इस रमजान के अंदर गांव वालों ने मिलकर के शौचालय बनाने का निर्णय किया और इस व्यक्तिगत शौचालय के अंदर सरकार की तरफ से भी सहायता मिलती है और उस सहायता की राशि करीब सत्रह लाख रुपए उनको दी गई। आपको जानकर के सुखद आश्चर्य भी होगा, आनंद होगा, रमजान के इस पवित्र महीने में सभी मुसलमान भाइयों बहनों ने सरकार को ये सत्रह लाख रुपए वापस लौटा दिए और ये कहा कि हम हमारा शौचालय हमारे परिश्रम से, हमारे पैसों से बनाएंगे। ये सत्रह लाख रुपए आप गांव की अन्य सुविधाओं के लिए खर्च कीजिए। मैं मुबारकपुर के सभी ग्रामजनों को रमजान के इस पवित्र अवसर को समाज की भलाई के अवसर में पलटने के लिए बधाई देता हूं। उनकी एक एक चीज भी बड़ी ही प्रेरक है और सबसे बड़ी बात है, उन्होंने मुबारकपुर को खुले में शौच से मुक्त कर दिया। हम जानते हैं कि हमारे देश में तीन प्रदेश ऐसे हैं, सिक्किम, हिमाचल और केरल, वो पहले ही खुले में शौच से मुक्त घोषित हो चुके हैं। इस सप्ताह उत्तराखंड और हरियाणा भी ओडीएफ घोषित हुए। मैं इन पांच राज्यों के प्रशासन को, शासन को और जनता जनार्दन को विशेष रूप से आभार प्रकट करता हूं इस कार्य को परिपूर्ण करने के लिए। हम भलीभांति जानते हैं कि व्यक्ति के जीवन में, समाज के जीवन में कुछ भी अच्छा करना है तो बड़ी कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। अगर हमारे हैंडराइटिंग खराब है, अगर उसको ठीक करना है तो लंबे अरसे तक बहुत जागरूक रह करके प्रयास करना पड़ता है, तब जाकर के शरीर की, मन की आदत बदलती है। स्वच्छता का भी विषय ऐसा ही है। ऐसी बुरी आदतें हमारे स्वभाव का हिस्सा बन गई हैं, हमारी आदतों का हिस्सा बन गई हैं कि इससे मुक्ति पाने के लिए अविरत रूप से हमें प्रयास करना ही पड़ेगा। हर किसी का ध्यान आकर्षित करना ही पड़ेगा। अच्छी प्रेरक घटनाओं का बार बार स्मरण भी करना पड़ेगा। और मुझे खुशी है कि आज स्वच्छता ये सरकारी कार्यक्रम नहीं रहा है।
ये जन समाज का, जन सामान्य का एक आंदोलन बनता चला जा रहा है। और शासन में बैठे हुए लोग भी जब जनभागीदारी से इस काम को आगे बढ़ाते हैं तो कितनी ताकत बढ़ जाती है। पिछले दिनों एक बहुत ही उत्तम घटना मेरे ध्यान में आई जो मैं आपके सामने जरूर कहना चाहूँगा। ये घटना है आंध्र प्रदेश के विजयनगरम जिले की। वहाँ के प्रशासन ने जन भागीदारी से एक बड़ा काम हाथ में लिया। 10 मार्च सुबह 6 बजे से लेकर के 14 मार्च सुबह 10 बजे तक 100 घंटे का नॉन स्टॉप अभियान। और लक्ष्य क्या था? 100 घंटे में 71 ग्राम पंचायतों में 10,000 घरेलू शौचालय बनाना। और मेरे प्यारे देशवासियों, आप जानकर के खुश हो जाएंगे कि जनता जनार्दन ने और शासन ने मिलकर के 100 घंटे में 10,000 शौचालय बनाने का काम सफलतापूर्वक पूर्ण कर दिया। 71 गांव ओडीएफ हो गए। मैं शासन में बैठे हुए लोगों को, सरकारी अधिकारियों को और विजयनगरम जिले के उन गांव के नागरिकों को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि आपने परिश्रम की पराकाष्ठा करते हुए बड़ा प्रेरक उदाहरण प्रस्तुत किया है। भूखे लेके आ जाएगा तो उसको मना कर दूंगा, ऐसा तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन फिर भी आलोचना भी होगी, लेकिन बात करते रहेंगे तो धीरे धीरे सुधार भी होगा। मेरे प्यारे देशवासियों, प्रधानमंत्री के नाते अनेक प्रकार के काम रहते हैं, फाइलों में डूबे रहते हैं, लेकिन मैंने मेरे लिए एक आदत विकसित की है कि मुझे जो चिट्ठियां आती हैं उसमें से रोजाना कुछ चिट्ठियां मैं पढ़ता हूं और उसके कारण मुझे सामान्य मानवी से जुड़ने का एक अवसर मिलता है। भांति भांति की चिट्ठियां आती हैं, अलग अलग प्रकार के लोग चिट्ठियां लिखते हैं। इन दिनों एक ऐसी चिट्ठी मुझे पढ़ने का अवसर मिला, मुझे लगता है कि मुझे जरूर आपको बताना चाहिए। दूर सुदूर दक्षिण में, तमिलनाडु में, मदुराई की एक हाउसवाइफ अरुल मोजी सरवनन, उन्होंने मुझे एक चिट्ठी भेजी। और चिट्ठी क्या थी? उन्होंने लिखा कि मैंने अपने परिवार में बच्चों की पढ़ाई वगैरह के ध्यान में रख के कुछ न कुछ इकोनॉमिकल एक्टिविटी करने की दिशा में सोचा, परिवार को थोड़ी आर्थिक मदद हो जाए, तो मैंने मुद्रा योजना से बैंक से पैसे लिए और बाजार के कुछ सामान ला करके सप्लाई करने की दिशा में कुछ काम शुरू किया। इतने में मेरे ध्यान में आया कि भारत सरकार ने गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस नाम की कोई एक व्यवस्था खड़ी की है। तो मैंने ढूंढा ये क्या है, कुछ लोगों से पूछा, तो मैंने खुद को भी उसमें रजिस्टर करवा दिया। मैं देशवासियों को बताना चाहता हूं, आपको भी मौका मिले तो आप इंटरनेट पर ई जेम ई जी ई एम, उसकी विजिट कीजिए। एक बड़ी नए प्रकार की व्यवस्था है। जो भी सरकार में कोई चीज सप्लाई करना चाहता है, छोटी-छोटी चीजें भेजना चाहता है, बिजली के बल्ब भेजना चाहता है, डस्टबिन भेजना चाहता है, झाड़ू भेजना चाहता है, चेयर भेजना चाहता है, टेबल भेजना चाहता है, बेचना चाहता है, वो उसमें अपना नाम रजिस्टर करवा सकता है। वो क्या क्वालिटी का माल है उसके पास, वो उसमें लिख करके रख सकता है, कितने में वो बेचेगा वो लिख सकता है। और सरकार के डिपार्टमेंट को कंपलसरी है कि उन्होंने उस पर विजिट करना होगा, देखना होगा कि सप्लाई करने वाले क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज न करते हुए सस्ते में कौन पहुंचाता है, और फिर उसको ऑर्डर करना होता है। और इसके कारण बिचौलिए खत्म हो गए, सारी ट्रांसपेरेंसी आ गई, इंटरफेस नहीं होता है, टेक्नोलॉजी के माध्यम से ही सब होता है। तो ई जेम के अंदर जो लोग रजिस्ट्री करवाते हैं, सरकार के सभी डिपार्टमेंट उसको देखते रहते हैं। बीच में बिचौलिए नहीं होने के कारण चीजें बहुत सस्ती मिलती हैं। अब ये अरुण मोजी मैडम ने सरकार की इस वेबसाइट पे वो जो जो सामान दे सकती है उसका सारा रजिस्ट्री करवा दी। और मजा ये है कि उन्होंने मुझे जो चिट्ठी लिखी है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। उन्होंने लिखा कि एक तो मुझे मुद्रा से पैसे मिल गए, मेरा कारोबार शुरू हो गया, ई जेम के अंदर मैंने मैं क्या दे सकती हूँ वो सारी सूची रख दी, और मुझे प्रधानमंत्री कार्यालय से ऑर्डर मिला, पीएमओ से। अब मेरे लिए भी नई खबर थी, पीएमओ ने क्या मंगवाया होगा। तो उसने लिखा है कि पीएमओ ने मेरे से दो थर्मोस खरीदे और 1600 रुपया के मुझे पेमेंट भी मिल गया। ये है एम्पावरमेंट, ये है एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने का अवसर। शायद अरुण मोदी जी ने मुझे चिट्ठी न लिखी होती तो मेरा भी शायद इतना ध्यान नहीं गया होता कि ई जेम की व्यवस्था से दूर सुदूर एक गृहिणी छोटा सा काम कर रही है, उसका माल प्रधानमंत्री कार्यालय तक खरीदा जा सकता है। यही देश की ताकत है। इसमें ट्रांसपेरेंसी भी है, इसमें एम्पावरमेंट भी है, इसमें एंटरप्रेन्योरशिप भी है। Government e market place GEM GeM, मैं जरूर चाहूंगा कि जो इस प्रकार से सरकार को अपना माल बेचना चाहते हैं उससे ज्यादा से ज्यादा जुड़े। मैं मानता हूं minimum government and maximum governance का एक बेहतरीन उदाहरण है ये। और इसका लक्ष्य है मिनिमम प्राइस और maximum ease, efficiency and transparency. मेरे प्यारे देशवासियों, एक तरफ हम योग को लेकर के गर्व करते हैं तो दूसरी तरफ हम स्पेस साइंस में हमारी जो सिद्धियां हैं उसके लिए भी गर्व कर सकते हैं। और यही तो भारत की विशेषता है कि अगर हमारे पैर योग से जुड़े हुए जमीन पे हैं तो हमारे सपने दूर दूर आसमान की उस क्षितिजों को पार करने के लिए भी है। पिछले दिनों खेल में भी और विज्ञान में भी भारत ने बहुत कुछ करके दिखाया है। आज भारत केवल धरती पर ही नहीं, अंतरिक्ष में भी अपना परचम लहरा रहा है। अभी दो दिन पहले इसरो ने कार्टोसैट 2 सीरीज सैटेलाइट के साथ 30 नैनो सैटेलाइट्स को लॉन्च किया और इन सैटेलाइट्स में भारत के अलावा France, Germany, Italy, Japan, Britain, America, ऐसे करीब करीब 14 देश इसमें शामिल है। और भारत के इस नैनो सैटेलाइट अभियान से खेती के क्षेत्र में, किसानी के काम में, प्राकृतिक आपदा के संबंध में काफी कुछ हमें मदद मिलेगी। कुछ दिन पहले इस बात का हम सबको बराबर याद होगा, इसरो ने जीसैट 19 का सफल लॉन्च किया था और अब तक भारत ने जो सैटेलाइट लॉन्च किए हैं उसमें ये सबसे ज्यादा वजनदार हैवी सैटेलाइट है। और हमारे देश के अखबारों ने तो उसको हाथी के वजनों के साथ तुलना की थी। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि कितना बड़ा काम अंतरिक्ष के क्षेत्र में हमारे वैज्ञानिकों ने किया है। 19 जून को मार्स मिशन के 1000 दिन पूरे हुए हैं। आप सबको पता होगा कि जब मार्स मिशन के लिए हम लोग सफलतापूर्वक ऑर्बिट में जगह बनाई थी तो पूरा मिशन एक छह महीने की अवधि के लिए था, उसकी लाइफ छह महीने की थी। लेकिन मुझे खुशी है कि हमारे वैज्ञानिकों के इस प्रयासों की ताकत ये रही कि छह महीने तो पार कर दिए, 1000 दिन के बाद भी ये हमारा मंगलायन मिशन काम कर रहा है, तस्वीरें भेज रहा है, जानकारियां दे रहा है, साइंटिफिक डाटा आ रहे हैं। तो समय अवधि से भी ज्यादा, अपने आयु से भी ज्यादा काम कर रहा है। 1000 दिन पूरा होना हमारे वैज्ञानिक यात्रा के अंदर, हमारी अंतरिक्ष यात्रा के अंदर एक महत्वपूर्ण पड़ाव है। इन दिनों स्पोर्ट्स में भी हम देख रहे हैं कि हमारे युवाओं का रुझान बढ़ता चला जा रहा है। अब ये नजर आने लगा है कि पढ़ाई के साथ-साथ खेलकूद में भी हमारी युवा पीढ़ी को अपना भविष्य दिखने लगा है और हमारे खिलाड़ियों के कारण, उनके पुरुषार्थ के कारण, उनकी सिद्धि के कारण देश का भी नाम रोशन होता है। अभी हाल ही में भारत के बैडमिंटन खिलाड़ी किदाम्बी श्रीकांत ने इंडोनेशिया ओपन में जीत दर्ज कर देश का मान बढ़ाया है। मैं इस उपलब्धि के लिए उनको और उनके कोच को हृदय से बधाई देता हूं। मुझे कुछ दिन पहले एथलीट पीटी उषा जी के उषा स्कूल ऑफ एथलेटिक्स के सिंथेटिक ट्रैक के उद्घाटन समारोह में जुड़ने का अवसर मिला था।
हम खेल को जितना बढ़ावा देंगे, स्पोर्ट्स स्पोर्ट्समैन स्पिरिट भी लेके आता है। खेल व्यक्तित्व के विकास के लिए भी बहुत बड़ी अहम भूमिका अदा करता है। ओवरऑल पर्सनालिटी डेवलपमेंट में खेल का महात्म्य बहुत है। देश में प्रतिभाओं की कोई कमी नहीं है। अगर हमारे परिवार में भी बच्चों को खेल की रुचि है तो उनको अवसर देना चाहिए। उनको मैदान में से उठा करके कमरे में बंद करके किताबों के लिए मजबूर नहीं करना चाहिए। वो पढ़ाई भी करे, उसमें भी आगे बढ़ सकता है तो बढ़े, लेकिन अगर खेल में उसका सामर्थ्य है, रुचि है, तो स्कूल, कॉलेज, परिवार, आसपास के लोग, हर किसी ने उसको बल देना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए। अगले ओलंपिक के लिए हर किसी ने सपने संजोने चाहिए। फिर एक बार मेरे प्यारे देशवासियों, वर्षा ऋतु, लगातार उत्सवों का माहौल, एक प्रकार से ये कालखंड की अनुभूति नहीं होती है। मैं फिर एक बार आप सबको शुभकामनाएं देते हुए अगले मन की बात के समय फिर कुछ बातें करूंगा। नमस्कार।